हेलो दोस्तों, आज बनाते हैं एक नई रेसिपी जिसका नाम है ग्वार फली। इसे आप कस्टर्ड बीन भी बोलते हैं इंग्लिश में। चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं, इसको कैसे बनाते हैं। लेते हैं एक कटोरा, कटोरे में करते हैं पानी को गर्म। गर्म करने के बाद में इसी में सर्व कर देते हैं ग्वार फली। ग्वार फली को थोड़ा सा पाँच मिनट तक बॉयल करेंगे। उसके बाद इसमें ऐड करते हैं नमक। एक टेबलस्पून नमक ऐड करने के बाद इसको ढक कर छोड़ देंगे। थोड़ी देर बॉयल करने के लिए छोड़ देंगे। देख सकते हैं मेरे ग्वार फली पूरी तरीके से बॉयल हो चुकी है, एकदम अच्छी तरीके से। उसके बाद गैस का फ्लो बंद कर देंगे। उसका लेते हैं एक छन्नी। छन्नी लेने के बाद में जाली लेते हैं, छन्नी वाली जाली, इसमें सर्व कर देते हैं ग्वार फली को। उसके बाद ठंडा करने के लिए पाँच मिनट के लिए अलग रख देंगे, इसे छोड़ देंगे। देख सकते हैं मेरी ग्वार फली पूरी तरीके से बॉयल हो चुकी है और ठंडी भी हो चुकी है। उसके बाद इसको अच्छी तरीके से बीन लेंगे। जो इसके साइड में जो रेशे होते हैं उसको अच्छी तरीके से निकाल लेंगे, नहीं खाने खाने खाते समय मुंह में फंसेगा तो अच्छा नहीं लगेगा। देख सकते हैं मैंने सारे रेशे इसी तरह सारी ग्वार फली को बीन लिया हूँ और इसे अलग रख दिया हूँ, एक पीढ़े पे इधर अलग रख दिया हूँ, देख सकते हैं। उसके बाद जो ग्वार फली बड़ी हैं उसको बीच से काट दूँगा। जितने भी ग्वार फली हैं इनको तीन पार्ट में काट देंगे। देख सकते हैं मैंने तीन पार्ट में पूरी तरीके से काट दिया है। उसके बाद आप अपने इंग्रेडिएंट मसाले तैयार करते हैं छौंकने वाले। लेते हैं इमामदस्ता। इमामदस्ता में सर्व करते हैं तीन चार कली लहसुन, दो तीन टुकड़ा अदरक और दो तीन हरी मिर्च। हरी मिर्च सर्व करने के बाद थोड़ी सी डंठल सर्व करेंगे हरी धनिया की, उसको अच्छी तरीके से कूट लेंगे। देख सकते हैं मेरा अदरक और लहसुन पेस्ट कूट चुका है। उसके बाद चढ़ाते हैं कढ़ाई। कढ़ाई में सर्व करते हैं दो tablespoon oil. Oil serve करने के बाद वन टेबल स्पून जीरा सर्व करते हैं, एक तेज़पत्ता सर्व करते हैं। उसके बाद थोड़ी सी खड़े मसाले सर्व करते हैं। उसके बाद सर्व करते हैं सौंफ सर्व करते हैं एक टेबल स्पून। उसके बाद इसमें सर्व कर देंगे पेस्ट, लहसुन, अदरक और मिर्च और हरी धनिया का। सर्व करने के बाद इसको अच्छे तरीके से भूनेंगे। देख सकते हैं मेरा मसाला पूरी तरीके से भून चुका है, एकदम लाजवाब मसाला भून चुका है। उसके बाद में इसको अच्छे तरीके से भून लेंगे तो इसमें सर्व करेंगे एक कटा हुआ बारीक टमाटर। टमाटर सर्व करने के बाद अच्छे तरीके से टमाटर को पका लेंगे। टमाटर इतना पकाएंगे कि टमाटर पूरा पता न चले, पेस्ट बन जाए। जितने भी सब्ज़ी में स्वाद आते हैं सब मसाले का टेस्ट आता है। जितना भी मसाला पकाएंगे वो उतना अच्छा स्वाद आएगा। उसके बाद देख सकते हैं मेरा टमाटर पूरी तरीके से पक चुका है। उसके बाद अब ऐड करते हैं मसाले। वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, वन टेबल स्पून सब्जी मसाला, वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर ऐड करने के बाद एक टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक ऐड करने के बाद में इसमें ऐड करते हैं कुटा हुआ जीरा, वो भी भुना हुआ। इसमें बहुत लाजवाब टेस्ट आएगा इस कुटे हुए भुने जीरे से। उसके बाद इसको अच्छी तरीके से भूनेंगे।
पकाएंगे इसको। उसके बाद में जब पूरी तरीके से मसाला पक जाएगा तब लास्ट में ऐड करेंगे दही। दही ऐड करेंगे फेंटा हुआ, इसको पहले फेंट लेंगे और दही ऐड करने से पहले आप गैस का फ्लो एकदम स्लो कर देंगे, नहीं तो ये फट जाएगा दही। और फ्रिज से रखा हुआ दही नहीं निकालेंगे आप, ठंडा हुआ दही निकालेंगे, रूम टेम्परेचर वाला दही निकालेंगे। दही सर्व करने के बाद में इसको अच्छी तरीके से चलाएंगे। देख सकते हैं मेरी सब्ज़ी का कलर, मसाले का कलर एकदम लाजवाब दिख रहा है। उसके बाद में इसमें सर्व कर देंगे gawar fali. gawar fali सर्व करने के बाद में इसको अच्छी तरीके से gawar fali को, मसाले को मिक्स करेंगे। देख सकते हैं मेरी सारी gawar fali एकदम इसी में कढ़ाई में सर्व कर दिया हूँ। उसके जब पूरी तरीके से इसे मिक्स करेंगे, इतना मिक्स करेंगे सारी gawar fali में मसाले पूरी तरीके से अंदर हो जाए, मतलब मिक्स हो जाए। देख सकते हैं मेरी gawar fali ki sabji बनके तैयार हो चुकी है। उसके बाद में इसमें डालते हैं एक कप पानी। अगर आपको ग्रेवी खाने वाला, खाने का मन हो तो आप ज़्यादा पानी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो सूखा खाने का मन है तो सूखा के लिए एक कप खाली डालेंगे। देख सकते हैं मेरा पानी पूरी तरीके से जल चुका है और सब्ज़ी मेरी पूरी तरीके से पक चुकी है एकदम नए तरीके से। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। gawar fali के ठंडी के मौसम में मार्केट में आने लगी है gawar fali, एकदम नए तरीके के बनेगी। आप इसमें आलू भी ऐड कर सकते हैं अगर आपका मन हो, नहीं तो एकदम gawar fali ही बनाएं आप। उसका ऐड करेंगे दो तीन पेड़ Coriander, कटी हुई Coriander के डालेंगे। देख सकते हैं मेरी gawar fali ki sabji बनके तैयार हो चुकी है। अब लगाते हैं अपनी थाली, एक खाने में सर्व करते हैं gawar fali. देख सकते हैं gawar fali ki sabji बनके तैयार हो चुकी है, लाजवाब, हेल्दी एवं टेस्टी। उसके बाद में साइड में रखते हैं सैलेड। सैलेड रखने के बाद में अब सर्व करते हैं अपनी बाजरे की रोटी। देख सकते हैं मेरी रोटी बनके तैयार हो चुकी बाजरे की। उसके बाद में रखते हैं बटर। देख सकते हैं मेरी gawar fali और बाजरे की रोटी बनके तैयार हो चुकी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, दोस्तों में शेयर करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में।